हेलो बच्चों आज हमारा क्वेशन है एक्साइज 5.4 से करेंगे क्वेशन नंबर 5 करेंगे find the least number which must be added to each of the following number so as to get a perfect square क्या के रहा हमारा क्वेशन find the least number हम ही वो least number find out करना जिसको की हम add करें इस number के साथ यह क्या बन जाए perfect square बन जाए इस number के साथ हम उस छोटे छोटे नंबर find out करना जो हम इसके साथ क्या करें add करें जिससे के perfect square बन जाए also find the square root of the fallen square so obtain और जो इसको add करके number आएगा उसको हमें perfect square निकालना है तो सब्सके पहले हम देखेंगे 525 में क्या add करेंगे इसके लिए मुझे 525 का perfect square निकालना पड़ेगा बाइप 25 तक अब मुझे देखना क्या 25 तक हमारा square होता है क्या इसमें क्या number है ओ हम करें किस number समदी तो अगर मैं 4 into 3 करूं तो 3 3 9 3 4 12 यहां तो 129 हो रहा जो कि 125 से greater है और हम इसमें add करना वह number जो यह क्या बन जाए जिससे perfect square बन जाए अगर मैं इसको 82 से करूं तो 224 और 28 से 164 हो रहा चोटा हो रहा तो हम इसको 3 टाइम देंगे तो कितना आ रहा 129 आ रहा 125 जाए 129 अगर मैं 129 अगर यहां पर 129 आप क्या हो गया 125 जाए अगर मैं 129 से 125 मैंस करूं तो कितना बचेगा हमारा 4 बचेगा अगर यह 4 मैं 1525 के साथ एड करूं तब जाकि हमारा फट्रिट स्क्वेर हो जाएगा कैसे क्योंकि हमारा 129 आ रहा अगर मैं 4 को एड करूं तो यहां मारा कितना आ जाएगा 129 आएगा यहां मारा perfect स्क्वेर हो जाएगा तो हम कह सकते फोर मस्ट भी एड़िट फोर मस्ट भी एड़िट हमें कितना एड करना पड़ेगा फोर एड करना पड़ेगा अगर मैं 525 में 4 को एड करूंगा तो हमारा हो जाएगा five hundred twenty nine हो जाएगा अब five twenty nine का अगर हम निकाल के देखे ना बेटा देखो यह अगर हम इसको करके देखेंगे तो टू यहां पर कंपलीट करना पूड़ेगा यहां यहां एड़ेगा यह पूर थीटाइम कमपलीट जा रहा था कि नहीं जा रहा था वान ट्वंटी नाइन इस दिके हमें फाइब ट्वंटी नीज चाहिए छा यहां हमें हमें Engagement और इस तो हम कहाई सकते हैं 529 किसका फ़र्ट स्क्वार है 23 इसका फ़र्ट स्क्वार क्या है 23 ऐसे ही मुझे 1750 करना भई यह देखो दो प्यर बने अगर हम 4 का करेंगे 4 का स्क्वार 4 इंटू 4 कितना हो जाएगा 16 वन यहां से और यह 50 अब यह 4 यहां अब मुझे रिखना बाई टू टैम दोंगा अगर मैं तो टू टू जा फोर एटू जा शिक्स्टी वन शिक्स्टी फूर जब टू टैम मैं दे रहा हूं तो कितना आ रहा रहा 1 सिक्स्टी फॉर यह ग्रिटर हो गए इस से इसको मैनस करेंगे तो बहूं यहां 4 बचे बहूं यहां 14 इट convince क्या मार यह मैनस फोर्टीन आरहा यह हमें क्या करनाए इसके साथ डिक हैश्य how can Hopkaweer 14 must be added posting must be added हमें 14 added added किस के साथ 재밌iblical और वान सेवन फान जीरो प्लस फूर्टी म कर दो भाय फोह यह six हो जाएगा यह सेवन वन अब इसका निकाल दो one seven six four प्यर बन जाएगा ओके लोके यह को फोह से करेंगे तो four sixteen वन बच रहा यह 64 यह 4 यहां add हो जाता है कितना रहा एट बैए टू जा यह टू ओके यह कर रहे है 4 और 2 कितना 164 इट मीज 1 764 का फर्रिट कर कितना होता 42 होता है कितना होता है 42 होता है ओके ऐसे हम देखेंगे 252 बैट 252 यह और यह हमारे दो पियर बन रहे होता है 1 से देंगे 1 1 जा 1 2 में से 1 गए 1 यह पियर आएगा नीचे 52 हो गए इस वन को यहां add भी कर देंगे यहां 2 अब देखो 2 अगर मैं 5 टाइम करूं 5 टाइम करूं तो कितना रहा 5 5 जा 25 5 टू जा 10 और 2 12 1 25 अगर मैं इसको 6 टाइम करूं तो 6 जा 36 6 टू जा 12 और 3 कितना हो जाएगा 156 मैंने इसको 6 टाइम किया तो 156 मैं मैंनस कर दो 6 में 2 गया 2 6 में 2 गया 4 sorry कितना आएगा 4 मैंनस 4 आएगा तो यह 4 को हम एड़िट करेंगे इसके साथ भाई 4 मस्ट भी एड़िट कितना एड़ करेंगे 4 मस्ट भी एड़िट हमें कितना एड़ करना है पड़ेगा 4 भाई 252 में 4 एड़ कर दो कितना आ जाएगा 256 अब 256 से आप निकाल सकते हो ओके भाई 1 से करोगी तो 1 कितना जाएगा 1 यहां 1 बच रहा यह 56 आ जाएगा यह 1 एड़ भी हो टू अब देखो 6 तैम तो कितना आ रहा 156 ओके पूरा-पूरा जा रहा इट मीन 256 किसका है 256 स्क्वार रूट क्या हो जाएगा मारा 16 हो जाएगा ऐसी दिखो भाई 1a25 यह अगें फोर फोर का स्क्वार है तो फोर इंटू फोर 16 एट में से शिक्स का जाए टू यह पियर आ जाएगा टू टू फाइट भी हो जाएगा यहां एट हो गए अब मुझे देखना मारे टू टू फाइट कैसा होगा देख टू अगर मैं इसको फाइब से दूँ तो 55 जा इसको से देंगे टू फॉर टू अटा शिक्टेन वनूसिस्ट्वॉ ओके टू-फोर्टि-न तो जब हम इसको थी टाइम दे रहे तो कितना रहा टू-फोर्टि-नाइन मैं नैन में फाइब गया फोर फोर में टू गया टू इट मींस कि हाट ट्वन्टि-फॉर अमएं एट एड़ेट मस्त भी एड़ेट हमें कितना एड़ करना है ट्वंटी फॉर वैट टू फाइब के साथ अगर मैं ट्वंटी फॉर एड़ करूँ तो क्या जाएगा फाइव फॉर नाइन टू टू फॉर ये एट वन अब देखो एट वन एट फॉर नैन का प्यर प्यर बैए फॉ टाइम दे रहे, पूरा पूरे जा रहा, 249, it means 1849 किसका है, 83 का, square है, वह इसका square root क्या हो जाएगा, 83 हो जाएगा, फिब पात हमारा है, 6412, भाई 6412, पेरिंग करेंगे, हमारी दो पेर बंड़े, अब देखो, अब निकाल की देखींगे, भाई 64 है, किसका होसा, 8 का होता, एक 8 जा कितना हो जाएगा हमारा 64 हो जाएगा वह यह 0 यह प्यारा जाएगा नीचे 12 यह नियम के अंसार यह 8 इसके साथ एड़ भी होगा तो कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा ओके अब मुझे 12 अगर मैं 16 को 0 से करो तो ये हमारा क्या आ जाएगा 0 आ जाएगा तो ये तो छोटा हो जाएगा तो हम क्या करें इसको 16 को 1 से करेंगे तो 1 कितना आजाएगा 161 जो कि इससे बढ़ा है तो 1 सम इसको दे देंगे कितना आजाएगा 161 अब इसको सप्टेट कर दो वई 11 में से 2 गया 9 यहां बचा 5 5 में से 1 गया 4 और यह 1 है तो 1 मैनस 149 अब मुझे कितना एड करना वई 149 must be added अगर हम इसको एड करेंगे तो 6 4 1 2 प्लस 149 को एड कर दो 9 और 2 कितना हो जाएगा 11 हो जाएगा 4 और 1 5 यह कैरी थी 6 1 और 4 5 ओके और यह 6 ओके अब हम इसका निकाल देंगे भाई 6 5 6 1 यह दो पियर बन रहे तो 8 से जारा 8 8 जा 64 यह 1 आ जाएगा यह 6 1 यह 8 यह एड भी हो जाएगा कितना हो जाएगा 16 161 है तो 1 से दे देंगे तो कितना आ जाएगा 161 पूरा पूरा तो हम क्या सकते से 6561 का स्क्वार रूट क्या हो जाएगा 81 तमारा आंसर क्या हो जाएगा 149 and 81 ओके साइब करो जाएगा nearly 16 2 डूरा पूरा पूरा जाएगा ilग जाएगा जाएगे झाल झाल